दोस्तों, आजकल tata punch cng के साथ साथ लोग tata punch ev का भी काफ़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। आज के वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि tata punch cng का प्रोडक्शन कब से शुरू हो रहा है और punch ev कब तक लॉन्च होगी। और साथ ही दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि tata punch ev में हमें क्या क्या खास मिलेगा जो कि पंच के पेट्रोल वेरिएंट में हमें नहीं मिलता है। आज की वीडियो में हम इन बिंदुओं पर बात करेंगे। टाटा पंच ने कैसे हैचबैक कारों को किया फेल, दूसरा दोस्तों tata punch cng का प्रोडक्शन कब से होगा शुरू, तीसरा दोस्तों tata punch ev में क्या है खास, ये भी हम आज के इस वीडियो में जानेंगे। Battery और Range की भी होगी दोस्तों बात। और दोस्तों tata punch ev की क्या कीमत हो सकती है इस पर भी हम बात करेंगे। और tata punch ev इंडिया की सबसे सस्ती एसयूवी कैसे होगी, इसके अलावा हम जानेंगे कब तक होगी लॉन्च और कब से इस गाड़ी की डिलीवरी हमें मिलनी शुरू हो जाएगी। टाटा पंच ने हैचबैक कारों को कैसे किया फेल, पंच की कीमत पर कई कंपनियां अपनी हैचबैक कारें बेच रही है। मारुति इग्निस की कीमत पाँच लाख चौरासी हज़ार रुपये और टाटा टियागो की कीमत पाँच लाख उनसठ हज़ार रुपये से शुरू होती है, लेकिन पंच में महज पचास हज़ार रुपये अधिक खर्च करने पर आपको 5-स्टार सेफ्टी रेटिंग वाली एसयूवी मिलती है जो दोनों कारों से काफ़ी ज़्यादा सेफ है। हालांकि टाटा टियागो में हमें 4 स्टार की रेटिंग मिलती है। सेफ्टी के अलावा पंच में दोनों हैचबैक कारों से बेहतर स्पेस, सिटिंग कंफर्ट और ग्राउंड क्लियरेंस भी मिलता है। इसके अलावा पंच में दोनों कारों से बेहतर इंटीरियर Features भी हैं। सेल्स को देखें तो पिछले महीने जून 2023 में पंच की कुल सेल हुई है दोस्तों दस हज़ार नौ सौ नब्बे यूनिट्स, ten thousand nine hundred ninety units, जबकि टियागो की आठ हज़ार एक सौ पैंतीस unit, eight thousand one hundred thirty five units और मारुति इग्निस की सिर्फ चार हज़ार दो सौ सैंतीस unit, four thousand two hundred thirty seven unit की ही बिक्री हो पाई है, जिससे कि पता चलता है कि कैसे ये गाड़ी हैचबैक कारों को फेल कर रही है। tata punch cng का प्रोडक्शन कब से होगा शुरू? ट्विन सिलेंडर वाली tata punch cng का इंतजार कर रहे लोगों के लिए एक खुशखबरी आई है। जी हां दोस्तों, मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो tata punch cng का प्रोडक्शन शुरू हो चुका है। जी हां दोस्तों, tata punch cng का प्रोडक्शन शुरू हो चुका है। जल्द ही punch cng बिक्री के लिए उपलब्ध होने वाली है। टियागो, टिगोर और अल्ट्रोज के बाद सीएनजी वेरिएंट में आने वाला पंच टाटा मोटर्स का चौथा प्रोडक्ट होगा और अल्ट्रोज सीएनजी की तरह माइक्रो एसयूवी में भी डुअल सिलेंडर सेटअप मिलेगा, जिससे बूट स्पेस में कोई कमी नहीं आएगी। मतलब कि सीएनजी कार के साथ बूट स्पेस कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। दोस्तों, ज़्यादा जानकारी के लिए आप मेरी पिछली वीडियो को देख सकते हैं punch cng के ऊपर जो मैंने बनाई है। आप आई बटन पर क्लिक करके या फिर आप वीडियो के एंड में उस वीडियो को क्लिक करके देख सकते हैं। tata punch ev में क्या है खास? नई tata punch ev में Features भी काफ़ी अलग और नए होंगे। बताया जा रहा है कि कार का इंटीरियर टाटा के व्हीकल कर्व से इंस्पायर्ड होगा। हालांकि कार का डिजाइन अभी आ रही टाटा पंच की ही तरह होगा, इसमें ज़्यादा बदलाव देखने को नहीं मिलेंगे। tata punch ev में जो हमें नए फीचर देखने को मिलेंगे उनमें 360 डिग्री कैमरा, चारों डिस्क ब्रेक, एरोडायनेमिक स्टाइल के अलॉय व्हील दिए जाएंगे। वहीं नई punch ev में स्टीयरिंग व्हील भी नए डिजाइन का देखने को मिलेगा। इसमें 2 स्पोक का स्टीयरिंग व्हील दिया जाएगा जो कर्व के जैसा होगा। वहीं कार में infotainment system, digital instrument cluster, 6 air bag, ABS, ABD, rear parking camera जैसे Features देखने को मिलेंगे। दोस्तों बात करते हैं इसकी Range की, तो इसमें हमें 300 किलोमीटर तक की Range मिल सकती है। punch ev में कंपनी 25 किलोवाट का Battery पैक दे सकती है। इसको सिंगल चार्ज पर, इसको एक बार चार्ज करने पर हम 250 से 300 किलोमीटर तक चला सकते हैं। हालांकि अभी तक कंपनी ने इस संबंध में कोई जानकारी नहीं दी है। इस Battery पैक पर कार 60 bhp के आसपास पावर जनरेट करती है। वहीं कंपनी punch ev के साथ फास्ट चार्जर का ऑप्शन भी देने वाली है। अगर इसकी कीमत की बात करें तो हालांकि कंपनी ने punch ev को लेकर फिलहाल कोई घोषणा नहीं की है, ना ही इसके स्पेसिफिकेशन और ना ही कीमत बताई गई है। हालांकि माना जा रहा है कि ये कार 10 लाख रुपए के अंदर लॉन्च की जाएगी और दिवाली तक कंपनी इसकी बुकिंग शुरू कर देगी। होगी इंडिया की सबसे सस्ती EV SUV Punch EV expected price के आसपास भारत में कोई भी इलेक्ट्रिक एसयूवी नहीं मिलती है, जिससे ये इंडिया की सबसे सस्ती इलेक्ट्रिक एसयूवी भी बनने वाली है। टाटा पंच ईवी कार को रोड टेस्ट के दौरान हाल ही में स्पॉट किया गया है। इसके पेट्रोल वेरिएंट को ग्लोबल एनकैप की फाइव स्टार की रेटिंग मिल चुकी है। टाटा की पंच ईवी कार लंबे समय से चर्चा में थी, लेकिन अब इसके रोड टेस्ट ने यह स्पष्ट कर दिया है कि त्योहारी सीजन तक इसको इंडिया में लॉन्च कर दिया जाएगा। तो ये था हमारा आज का वीडियो। दोस्तों, आपके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना फ्री है, तो दोस्तों हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को ऑल पर सेट कीजिएगा। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।